Hi friends, welcome to my channel. मेरा आज का video is about flexibility, so let's get started. तो दोस्तों, flexibility मतलब अपने जॉइंट्स को full and complete range of motion में घुमाने की अपने मसल की एबिलिटी। अब flexibility समझने के लिए हमें उसके दो रचनाओं के बारे में समझना बहुत ज़रूरी है। उनमें से एक है एक्सटेंसिबिलिटी और दूसरी है elasticity. Extensibility is the ability of stretch, मतलब वो अवस्था जहाँ पे आप अपने बॉडी के जॉइंट्स को अपने मसल के सहारे सीधा करते हैं। और अब बात करते हैं इलास्टिसिटी के बारे में। Elasticity is the ability to come back to the normal size और शेप, मतलब मसल की वो एबिलिटी जिसमें आपके जॉइंट्स फिर से नॉर्मल पोजीशन में आते हैं बिना किसी डैमेज के। अब इसका इस्तेमाल हमें एक्टिविटी ऑफ डेली लिविंग, मतलब हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमेशा जाने अनजाने में होता ही है। मान लो अगर अचानक आपको कोई हैवी चीज़ ज़मीन से कुछ दूर ऊपर उठा के रखनी है, तब आपके मसल में वो एबिलिटी होनी बहुत ज़रूरी होती है, नहीं तो आपको मोच भी आ सकती है। तो इस एबिलिटी में आपको आपकी मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन और स्टेबिलिटी के साथ-साथ flexibility की भी ज़रूरत होती है, नहीं तो इंजरीज हो सकती है। अब अच्छी flexibility होने के लिए कुछ फैक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे कि बॉडी टेम्परेचर, एज, पर्सन की एक्टिविटी, जेंडर, बॉडी कंपोजिशन, मतलब आप फैट है या फिट, और प्रीवियस इंजरीज, मतलब आपको पहले से कोई इंजरीज है तो आपकी flexibility कम हो सकती है। इसमें बॉडी टेम्परेचर और जेंडर बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं, बिकॉज आपकी बॉडी अगर अच्छे से वार्मड अप नहीं रहेगी तो आपके जॉइंट्स अच्छे से स्ट्रेच नहीं हो पाएंगे। तो अगर आप कोई जॉइंट स्ट्रेच कर रहे हो तो एक बात का ध्यान हमेशा रखो कि पहले आपको बॉडी का वार्म अप करना है। Second important factor of flexibility is gender. As compare to female, male में flexibility बहुत कम होती है, बिकॉज फीमेल में रिलैक्सिन नाम का हार्मोन होता है जिससे कि वो कोई भी फिजिकल पेन झेल सके। और ये हार्मोन फीमेल में इसलिए होता है बिकॉज वो उनको प्रेगनेंसी के दौरान बर्थ देते वक्त काम आता है। बट अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो ही flexibility बनी रहेगी, फिर चाहे आप किसी भी जेंडर के क्यों ना हो, बिकॉज जैसे ही आपकी एज बढ़ती जाती है डीजनरेशन की वजह से आपकी ये भी एबिलिटी कम होती जाती है। तो दोस्तों, फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई सुझाव देना है तो कृपया कमेंट कीजिए। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। Thanks for watching.